नमस्कार दोस्तों आप कैसे है कमेंट करके आप जरू बताईगा दोस्तों आप लोग को जैसा पता है कि लोग बोले हैं कि पंदर तारीक के बात पूरी तरीके से लगे गा फूरी मेवाइसा तेक मैसेजिम ये वाइलयर वहाद Ha ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला हाला कि एक बात यहां पर है निकल के आ रही है कि जो नरेंद्र मोदी हमारे प्रधान मंत्री है वो जो है कि जो जिस राज्य में सबसे ज्यादा करोना है कोरोना के जो केस हैं वहां के जो मुख मंत्री हैं उनके साथ 16 करने के बाद वहां से चीजे निकल की आएगी कि आगे क्या करना लेकिन अभी फिलहाल में पंदर तारी के बाद कोई भी फूली लॉगडाउन नहीं लग रहा है इस सब फेक अफवाह है ठीक है वे विनियाद बाते हैं ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है हाले कि कोरोना का केस बहुत ही तेजी से बढ़ता जा रहा है परडे जो की 10,000 ए 11,000 केसे तो हो भी सकता है लॉगडाउन नहीं भी हो सकता है वह आप 16-17 तारीक के बाद ही पता चलने वाला है तो आप मुझे कमेंट करके जरूब बताएगा कि क्या लॉगडाउन फूली लगना चाहिए या नह 10-100 लोग को बताता है तीस तरीके से फेक न्यूज जो की वारल होते हैं इससे क्या होता कि बहुत सारे लोगों में कन्फूजन आ जाती है यह जो की गलत है तो आप फेक न्यूज से बचें ठीक है सही न्यूज की जनकारी लें उसके बाद ही आप दूसरों को यह जनकारी तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वारा फिराल में 16-30 तक वेट करिए बैठक के बाद पता चलेगा कि लोगडाउन होगा यह नहीं तो कमेंट करके जरू बताएगा आपका क्या रहा है ठीक है तो थाएंकि सोमच जैन जै भारत